Uh, if the charge accumulated on plates of C1, C2 and C3 are QA, QB, QC, QD, QE, QF respectively, then हमें इनके बीच में रिलेशन बताना है क्या है। बहुत ही सिंपल सवाल है, बेसिक्स आपके यहाँ क्लियर होने चाहिए। तो सवाल कुछ इस प्रकार है कि आपके तीन capacitors ऐसे लगाए हुए हैं, एक, दो और तीन, और ये आपने बैटरी ज्वाइन की हुई है। राइट, ये जो हमारी प्लेट्स हैं, इन प्लेट्स को हमने नामकरण किया हुआ है, तो इसको नाम हमने दिया A B C D E और एफ, और इनके ऊपर जो आपके चार्जेस हैं वो है Q A, Q B, Q C, Q D, Q E और q f। अब हमें बताना है कि इनके बीच कंपैरिजन क्या होगा, कौन किसके बराबर, और वो सारी कहानी करनी है। ऑलराइट, अब ये बात अपने को पता है कि जो आपकी 100 वोल्ट की बैटरी लगी है, जब यहाँ से चार्ज फ्लो करके एक्यूमुलेट होना शुरू होएगा तो इन तीनों चार्ज capacitors के ऊपर नेट चार्ज आपका जो Q और वो आएगा, that will be equal to C V. Now जो चार्ज स्टोर होएगा इस वाली प्लेट पे वो होएगा सी वी, और इस पे माइनस सी वी, इस पे फिर सी वी, इस पे माइनस सी वी, इस पे फिर सी वी और इस पे माइनस सी वी। राइट, सो उस बेसिस पे हम कह सकते हैं कि q a, q c और q e इनके ऊपर जो चार्ज स्टोर हुआ वो बराबर होएगा, उसकी मैग्नीट्यूड और उसका साइन दोनों बराबर होएंगे, तो C V, C V, C V ये आपके कैपेसिटेंस की, आपके चार्ज स्टोर्ड की वैल्यू होएगी यहाँ पे। सो इस बेसिस पे हम कह सकते हैं कि option number D would be the right answer.